नमस्कार, TPV News में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कुलदीप। खबरों की शुरुआत करेंगे जासूसी के लिए इस्तेमाल किए जाने वाली इजरायली स्पाईवेयर Pegasus पर अंतर्राष्ट्रीय अखबार के खुलासे से मोदी सरकार एक बार फिर सवालों के घेरे में है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि मोदी सरकार ने 2017 में एक डिफेंस डील में मिसाइल सिस्टम के साथ इसे खरीदा था। ये डील 2 बिलियन डॉलर की थी। वहीं सरकार पर निशाना साधते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि मोदी सरकार ने देशद्रोह किया है। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने सहारनपुर के देवबंद में घर घर जाकर भाजपा उम्मीदवारों के लिए वोट मांगा। इस दौरान उमड़ी भारी भीड़ को देखते हुए Amit Shah ने ये प्रचार कार्यक्रम बीच में ही रोक दिया। उधर भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा शनिवार को यूपी के बरेली, इटावा और औरैया जिले में चुनावी कार्यक्रमों में भाग लेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी बागपत और गाजियाबाद के प्रवास पर रहे। पश्चिम बंगाल में चुनाव नतीजों के बाद हुई हिंसा की जांच सीबीआई कर रही है। बता दें कि 2 मई 2021 को अभिजीत ने फेसबुक लाइव किया था और उसके फौरन बाद उसकी हत्या कर दी गई थी। सीबीआई ने अभिजीत की हत्या के मामले में फरार पांच आरोपियों पर पचास-पचास हजार रुपए का इनाम घोषित किया था। इसमें एक दिन बाद सीबीआई ने डीआईजी अखिलेश सिंह ने और फरार आरोपियों पर पचास-पचास हजार रुपए की घोषणा की थी। बता दें कि अभिजीत सरकार Bjp कार्यकर्ता थे। गोवा विधानसभा चुनाव से पहले Mamta Banarji की तृणमूल Congress पार्टी और प्रशांत किशोर की कंपनी आईपीएसी पर मतदाता डेटा चोरी करने का आरोप लगा है। Congress और गोवा फॉरवर्ड पार्टी ने शनिवार को आरोप लगाया है कि टीएमसी के साथ मिलकर चुनावी रणनीति बनाने वाली कंपनी आईपैक संदिग्ध तरीके से मतदाता डेटा एकत्रित कर रही है। गोवा Congress महासचिव सुनील कावथकर और जीएफपी महासचिव दुर्गादास कामत ने बताया कि दोनों दलों ने संयुक्त रूप से टीएमसी और आईपैक के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराई है। झारखंड के धनबाद में कोरोना वैक्सीन के 4000 वॉयल का कोविन पोर्टल पर हिसाब नहीं मिल रहा है। यानी कोविशील्ड और कोवैक्सीन के 40,000 डोज किसे लगे हैं, इसकी कोई जानकारी नहीं है। गायब वैक्सीन पर उस वक्त अफसरों के होश उड़ गए जब राज्य सरकार ने वैक्सीनेट लोगों का डेटा मांगा। इसके साथ ही 40,000 डोज की खपत दिखाने के लिए जाली एंट्री शुरू कराई और मरे हुए लोगों को लाभार्थी बना दिया। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TPV News.